हेलो दोस्तों दोस्तों कैसे हो आप सब। आपका भाई हाजिर है नई वैकेंसी के साथ। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा है कि आज जो वैकेंसी आ रखी है वो आ रखी है Tata power की तरफ से। यहाँ पे लेटेस्ट और बहुत ही बड़ी अपॉर्चुनिटी निकाली गई है। बेसिकली यहाँ पे Tata power के अंदर पावर की कंपनी है, आप सभी को पता है, पावर सेक्टर में वर्क करती है। यहाँ पे कोल माइंस के अंदर वैकेंसी है, ठीक है। तो कोल माइंस में यहाँ पे बड़ी अपॉर्चुनिटी निकाली गई है। डिप्लोमा कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, इवन बी बी टेक वाले भी एलिजिबल है। जी टी की पोजीशन पे, ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग की पोजीशन पे, और डिप्लोमा वाले डी टी की पोजीशन पे, डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग पोजीशन पे वो अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेशर कैंडिडेट बिल्कुल एलिजिबल है। ऑल इंडिया में अगर आप किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं, लाइक किसी भी स्टेट से, तो भी आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। मैं पूरा फॉर्म अप्लाई करने का प्रोसेस भी बताऊंगा, आपका सीटीसी क्या रहेगा उसके बारे में भी बात करेंगे, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा उसके बारे में भी बात करेंगे, पूरा का पूरा डिटेल एनालिसिस करेंगे। तो बस वीडियो को पूरा देखना है बिना स्किप किए। तो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर देना। लाइक का टारगेट आपका रहेगा 500 प्लस का। और जब भी आप वीडियो लाइक करते हैं तो हमको मोटिवेशन मिलता है ऐसी बेहतरीन वीडियो बनाने का, और ये वीडियो ऑटोमेटिकली उन लोगों तक पहुंच जाती है जो कि एलिजिबल रहने वाले हैं। और आपको कमेंट बॉक्स में अपने ब्रांच को मेंशन करना है, अगर आपने डिप्लोमा किया है या फिर अगर आपने बी बी टेक किया है, और आप अपने ट्रेड को मेंशन कर सकते हैं, या फिर अगर आपने यहाँ पे I T कर रखा है तो आप अपने ट्रेड को मेंशन कर देना कमेंट बॉक्स में। और डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको कुछ लिंक प्रोवाइड करवा रखा है, लाइक Telegram चैनल का, व्हाट्सएप ग्रुप का, लिंक्डइन का, इंस्टाग्राम का, फेसबुक ग्रुप का, ये सारे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएंगे, जाके ज्वाइन कर लेना। यहाँ पे आपको प्रीमियम टाइप की जॉब का अपडेट देखने को मिलेगा। जो जॉब मैं यूट्यूब पे पोस्ट नहीं कर पाता उसका अपडेट मैं यहाँ पे दे देता हूँ। तो आपको ओवरऑल सारी जॉब्स का अपडेट देखने को मिलता है। पर डे मैं 20 से 25 जॉब्स यहाँ पे देता रहता हूँ, तो आप इसको भी ज्वाइन करके रखें। तो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, पास में जो घंटी वाला आइकन है उसको दबा दे, ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो का Notification सबसे पहले मिल पाए। और आपका भाई इस चैनल पे इंजीनियरिंग जॉब अपडेट लाता रहता है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे आपको अप्लाई कैसे करना है उस प्रोसेस के बारे में। देखिए प्रोसेस बड़ा ही सिंपल सा रहने वाला है। आप अपने मोबाइल के थ्रू अप्लाई कर सकते हैं, इसमें कोई लैपटॉप कोई पीसी नहीं चाहिए, बट जो स्टेप्स मैं आपको बता रहा हूँ उन स्टेप्स को आपको फॉलो करना पड़ेगा। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको गूगल ओपन कर लेना है, यहाँ पे आपको लिखना है Tata power. Tata power लिखने का साइड में सर्च का ऑप्शन आ रहा है, इस पर आप क्लिक कर सकते हैं। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे Tata power की इनिशियली फर्स्ट नंबर पे वेबसाइट शो हो जाएगी। डायरेक्टली वेबसाइट पे भी जा सकते हैं, फिर कैरियर वाले पेज पे जा सकते हैं, फिर फ्रेशर में जा सकते हैं, फिर जॉब सर्च पे, या फिर आप डायरेक्टली जॉब सर्च पे भी क्लिक कर सकते हैं। मैं आपको वेबसाइट के थ्रू लेके चलता हूँ ताकि आपको पूरा का पूरा अच्छे से समझ में आए। तो यहाँ पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा टैब ओपन हो जाएगा जैसा कि आप अभी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। तो यहाँ पे आपको साइड में थ्री डॉट ऑप्शन दिखेगा, मेन्यू वाले बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा कैरियर का, ये देख पा रहे हैं। इस कैरियर वाले पेज पे आपको कर देना है क्लिक। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा टैब ओपन हो जाएगा जैसा कि आप अभी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये Tata power का कैरियर का पेज है, यहाँ पे देख पा रहे हैं होम स्लैश कैरियर लिखा है। तो आपको यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करिएगा, स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपके सामने एक ऑप्शन आएगा, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं अपॉर्चुनिटी फॉर Fresher. तो आपको यहाँ पे लर्न मोर पे क्लिक कर देना है, नो मोर पे क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने एक न्यू टैब ओपन हो जाएगा, जैसा कि आप अभी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पे Fresher के लिए जितनी भी अपॉर्चुनिटी निकलती है Tata power के अंदर, तो वो सारी की सारी यहाँ पे आपको अपडेट हो जाएगी। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख रहा है एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी का, तो आपको डायरेक्टली इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा टैब ओपन हो जाएगा, जैसा कि आप अभी स्क्रीन पे देख पा रहे हो। तो यहाँ पे आपको जॉब सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करना, स्टार्ट वाले ऑप्शन पे। तो जैसे आप स्टार्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने टोटल रिजल्ट जो शो होंगे वो सारे के सारे रिजल्ट यहाँ पे पाँच शो होंगे। मैं आपको एक पहले चीज़ बता देता हूँ कि यहाँ पे अगर आपको जॉब शो नहीं हो रही है, आप दस दिन बाद वीडियो देख रहे हैं, पाँच दिन बाद वीडियो देख रहे हैं, अगर आपको जॉब शो नहीं हो रही है तो ये मान के चलिए जॉब एक्सपायर हो चुकी है, क्योंकि Tata power के अंदर एक लिमिटेड रहता है, इनका सिस्टम रहता है, उसके अंदर एक लिमिटेड डाटा ही स्टोर हो सकता है। ठीक है, जितने स्टोर हो गए उतने ठीक है, अगर एक्सेस कर जाता है तो ये वैकेंसी क्लोज हो जाती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो वैकेंसी पहली आपको देखने को मिल रही है, एसोसिएट इंजीनियर का वैकेंसी रहेगा, सिविल वाले Apply कर सकते हैं। अगर आपने डिप्लोमा किया है या फिर अगर आपने यहाँ पे बी बी टेक कर रखा है तो आप सिविल के अंदर इसमें Apply कर सकते हैं। और आप यहाँ पे देख सकते हैं इक्कीस छः दो हज़ार बाईस को ये वैकेंसी अपडेट हुई है, लेटेस्ट अपॉर्चुनिटी यहाँ पे ये रहने वाली है। अगली जो अपॉर्चुनिटी आपको देखने को मिलेगी, दो वैकेंसी है लीड इंजीनियर का। आप यहाँ पे देख सकते हैं जो पहला लीड इंजीनियर है, दोनों अलग अलग है। पहला लीड इंजीनियर है वो आप देख सकते हैं coal handling plant, Tata power का जो कोल हैंडलिंग प्लांट है उसके लिए वैकेंसी निकाला गई। कोल प्लांट बेसिकली आपका कोल माइंस का रहेगा, उसके लिए वैकेंसी आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये पब्लिश हुआ है सत्रह छः दो हज़ार बाईस को। लेटेस्ट अपॉर्चुनिटी Apply जरूर कर देना। अब लीड इंजीनियर के लिए कौन-कौन Apply कर सकते हैं मैं आपको बता देता हूँ। जिन्होंने डिप्लोमा किया है, जिन्होंने बी बी टेक कर रखा है, वो यहाँ पे Apply कर सकते हैं। ठीक है, डिप्लोमा बी बी टेक दोनों एलिजिबल है। और ये Fresher के लिए है सारी की सारी वैकेंसी। यहाँ पे Fresher के लिए ही हमने डायरेक्टली Fresher पे क्लिक किया, डायरेक्टली स्पेस पे डायरेक्टली हम आए तो यहाँ पे Fresher कैंडिडेट Apply कर सकते हैं सारी वैकेंसी के लिए। अगली जो वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी वो भी लीड इंजीनियर का है, जिसमें आप देख सकते हैं इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट है, मतलब कि यहाँ पे डिप्लोमा किया है, बी बी टेक कर रखा है, Apply कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे आपका ब्रांच इलेक्ट्रिकल या उसके रिलेवेंट ब्रांच होनी चाहिए। जैसे कि अगर आपने इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में कर रखा है, ठीक है, आपने इंस्ट्रूमेंटेशन में कर रखा है, इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड कोई भी ब्रांच है तो आप यहाँ पे Apply कर सकते हैं। उससे ऊपर जो कोल वाली थी ना, उसके अंदर कोई भी ब्रांच एलिजिबल है। अगर आपकी ब्रांच कोई सी भी है तो भी आप एलिजिबल है। आप यहाँ पे देख सकते हैं सत्रह छः दो हज़ार बाईस यहाँ पे आपका ये रहने वाला है। अगली जो वैकेंसी आप यहाँ पे देख सकते हैं एग्जीक्यूटिव ट्रेनिंग का वैकेंसी है। तो यहाँ पे अगर आपने ग्रेजुएशन किया है किसी भी ब्रांच में, किसी भी ट्रेड के अंदर, कुछ में भी, तो आप यहाँ पे Apply कर सकते हैं एग्जीक्यूटिव ट्रेनिंग का।
और अगर आपने डिप्लोमा किया है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। डिप्लोमा और बी बी टेक दोनों एलिजिबल है और जिन्होंने B com B A B S C भी कर रखा है वो भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं एग्जीक्यूटिव ट्रेनिंग की पोजीशन के लिए। लेकिन ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग की पोजीशन के लिए यहाँ पे कौन अप्लाई कर सकते हैं? जिन्होंने यहाँ पे बी बी टेक कर रखा है वो एलिजिबल है। डिप्लोमा कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पे ग्रेजुएट लिखा है। ग्रेजुएट इंजीनियर चाहिए तो इंजीनियर जिन्होंने इंजीनियरिंग कर रखा है, बी बी टेक कर रखा है, वो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। ऑल ब्रांच आर एलिजिबल, किसी भी ब्रांच से अगर आपने बी बी टेक किया है अप्लाई कर सकते हैं। फायर सेफ्टी में स्कोप बहुत है तो आप इसको जरूर से अप्लाई करिएगा। अप्लाई कैसे करना है, यहाँ पे आप किसी भी पोजीशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं, लाइक ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग की पोजीशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं फायर एंड सेफ्टी में, उस पर कर देना है क्लिक। क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा टैब ओपन होगा। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा अप्लाई वाला, अप्लाई वाले बटन पे कर देना है क्लिक। क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने ऐसा टैब ओपन हो जाएगा एप्लीकेशन विजार्ड का। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं मेरे भाई बहन जिन्होंने पहले अप्लाई किया है टाटा के अंदर, अब वो वापस यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो लेकिन रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाता। क्यों नहीं हो पाता? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं have you already registered with us. अगर आपने पहले कभी रजिस्ट्रेशन किया है तो आपको जाना है एप्लीकेशन विजार्ड पे, तो डायरेक्टली आपको इस पर क्लिक करिएगा। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा टैब ओपन होगा, तो आपको यहाँ पे यूज़र आईडी डालना है, पासवर्ड डालना है, डायरेक्टली आपको लॉगिन करना है। अब बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं, यूज़र आईडी क्या है, यूज़र आईडी आपका वही मेल आईडी है जो आप मेल आईडी से जिससे आपने लॉगिन किया है। आपको चेंज पासवर्ड भी कर सकते हैं, फॉरगेट योर पासवर्ड भी कर सकते हैं, डायरेक्टली आप इधर से लॉगिन कर सकते हैं। जिन बच्चों ने पहले अप्लाई किया है उन बच्चों के लिए बता रहा हूँ। अब बात कर लेते हैं वो मेरे भाई बहन जो फर्स्ट टाइम अप्लाई कर रहे हैं Tata power के अंदर। तो यहाँ पे आपको फर्स्ट नेम डालना है, second name, last name, password, repeat password, email ID और रिपीट ईमेल आईडी करने के बाद आपको यहाँ पे yes I have read the data privacy statement and I accept it पे क्लिक करने के बाद रजिस्टर्ड एंड अप्लाई पे क्लिक कर देते हैं। डायरेक्टली आपको ये लॉगिन कर देगा, यहाँ पे, यहाँ पे रिवर्ट आ जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे सारा का सारा डाटा फिल कर देना है, जो भी आपका डॉक्यूमेंट है, लाइक आपके ट्वेल्थ में, टेंथ में और आपके बी बी टेक डिप्लोमा में कितने परसेंटेज है, कहाँ से किया है, सारी चीज़ें फिल करने के बाद आपको फाइनली सबमिट कर देना है। इस पर मैंने अलग से वीडियो भी बना रखा है, आप डायरेक्टली सर्च करेंगे how to apply in Tata power और साइड में लिखेंगे Naukri wala, तो आपको वीडियो टॉप पे ही दिख जाएगा, उसके थ्रू भी आप देख सकते हैं। अब बार बार मैं इस वीडियो को लंबा नहीं करना चाहता, इसलिए आप वीडियो को लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा अप्लाई कैसे करना है उसके बारे में। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा उन लोगों तक जिनको जॉब की नीड, एंड कमेंट करके जरूर बताना कि आप कौन सी जॉब सर्च कर रहे हैं, ताकि वो जॉब आपके लिए हम ला सके। And WhatsApp, Telegram, LinkedIn, Facebook से जुड़ने के लिए हमने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, आप डायरेक्टली वहाँ पर क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। ऑल द वेरी बेस्ट, जय हिंद।